नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से हम आपको मौसम से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबरें देने की कोशिश करते हैं। इसी बीच अगर आप हमारे वीडियोस को लाइक कर देते हो तो आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए। यूपी में आज पहुँच रहा है मानसून। देखें नोएडा, लखनऊ, गाजियाबाद समेत कई जिलों में कहां कहां और कब होगी बारिश। उत्तर प्रदेश में मानसून की एंट्री लेने को लेकर बलिया, गाजीपुर, चंदौली में सोनभद्र अलर्ट जारी कर दिया गया है और गाजियाबाद में येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, विस्तारित जानकारी जानते हैं। उमस भरी गर्मी से परेशान लोगों को जल्द ही राहत मिलेगी। उत्तर प्रदेश में मानसून 2021 रविवार को दस्तक देगा। इस दौरान बिहार से छठे पूर्वी जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी है। इन जिलों में बलिया, गाजीपुर, चंदौली और सोनभद्र में शामिल है। मौसम विभाग के अनुसार हिसाब से दिल्ली एनसीआर में मानसून जून के चौथे सप्ताह जगह तीसरे सप्ताह की दस्तक दे सकता है। गौतम बुद्ध नगर में 15 से 16 जून को ही मानसून की आठ सुनाई दे सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक बंगाल की खाड़ी में कम दबाव वाला क्षेत्र बन रहा है। साथ ही कम दबाव वाले क्षेत्र की वजह से दक्षिण पश्चिमी हवाओं का रुख पश्चिमी तटीय इलाकों में होते हुए बढ़ेगा। इस अनुकूल स्थिति की वजह से मानसून जल्द ही दस्तक दे सकता है। मानसून की जल्दी आने से तीन प्रमुख कारण हैं। इसमें बड़े क्षेत्र में बारिश का होना, अधिक बारिश होना और हवाओं का जल्दी आ जाना शामिल है। पंद्रह तक लखनऊ पहुँच सकता है मानसून। मानसून की चाल सामान्य और रविवार को यूपी में एंट्री लेने के बाद पूर्वांचल के कई जिलों में बरसेगा। पूर्वी जिलों में लखनऊ आने के बारिश के बाद दो तीन दिन बाद समय लग सकता है। इसकी निर्भर करेगा पश्चिमी यूपी जिलों में कब तक मानसून पहुँचता है। पंद्रह के बाद लखनऊ में झमाझम बारिश होने के आसार नजर आ रहे हैं। गाजियाबाद में येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। गाजियाबाद के पिछले कुछ भीषण गर्मी को झेलने के बाद लोगों को राहत मिलने लगी है। मौसम बदलना शुरू हो गया है। पूरे सप्ताह के लिए मौसम विज्ञान की तरफ से येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। इसमें हल्की और मध्यम बारिश होने का अनुमान भी जताया जा रहा है। मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर कुलदीप श्रीवास्तव का कहना है कि इस समय पूर्वी हवाएँ नमी को लेकर आ रही है, जिसकी वजह से दिल्ली एनसीआर में मौसम बदल रहा है। आसमान में बादल होंगे, हवाओं की रफ्तार 30 से 40 प्रति घंटा होने का अनुमान है। इससे तापमान में गिरावट आएगी। अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। लोगों को गर्मी से राहत मिल जाएगी। पिछले कुछ दिनों में तापमान 42 डिग्री सेल्सियस पहुँच गया था। दिल्ली एनसीआर में धूल भरी आंधी चलेगी। अगले तीन दिनों में ऐसे माहौल जारी रह सकता है। मौसम की तेज साथ बदलाव भी येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। वहीं नोएडा की बात करें तो 15-16 जून को मानसून की आहट दे सकती है सुनाई, जिससे पहले रविवार को मौसम में परिवर्तन दिखाई देगा। दिन भर धूप और छांव का खेत चलता रहा, पारा नीचे आया ऊपर गया। दिन का अधिकतम तापमान सैंतालीस डिग्री सेल्सियस जबकि न्यूनतम तापमान 26 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मौसम विज्ञानी अनुसार इस बार मानसून आने का समय 27 जून के आसपास माना जा रहा है, लेकिन दक्षिण पश्चिमी मानसून की वजह से 12 दिन पहले ही दस्तक दे सकता है। इससे पहले वर्ष 2008 में दिल्ली एनसीआर में मानसून की दस्तक 15 जून को दर्ज की गई थी। कानपुर का भी यही हाल है दोस्तों। कानपुर में वैज्ञानिकों का मानना है कि मानसून आने से पहले सत्रह जून तक तेज़ बारिश होने के आसार जताए जा रहे हैं। हालाँकि कानपुर में रुक रुक कर बारिश हो रही है। मानसून की एंट्री के बाद कानपुर में सत्रह जून तक चिटपुट बारिश हो सकती है। कानपुर के कई इलाकों में 50 से 100 मिमी बारिश के आसार जताए जा रहे हैं। दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि यह जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। मिलते हैं नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए हमारे यूट्यूब चैनल को।